बॉलिवुट की नई अभिनेतरी कविता राधिश्याम को अपनी पहली फिल्म के बाद धमकिया मिलनी शुरू हो चुकी है कविता इन दिनों जिस फिल्म में काम कर रही है उस फिल्म का नाम है ओम अल्ला सारे विवाद की जड़ फिल्म का यही टाइटल है जो पाकिस्तान में बैठे कटर पंथियों को पसंद नहीं आ रहा पाकिस्तान और मुंबई में बैठे कटर पंथियों ने एक्टरस कविता को फेस्बुक और फोन पर लगातार धमकियां दे रहे हैं ये लोग इसके खिलाफ कविता ने मुंबई पुलिस के साइबर सल में रिपोर्ट भी दर्ज करवाई है कविता ने इन धमकियों के बारे में अमबोली पुलिस टेशन में भी शिकायत दर्ज की है धमकाने वाले लोग कविता को फिल्म छोड़ देने की धंकी दे रहे हैं धमकाने वालों ने कविता को साथ दिन की महलत दी है और इस वक्त हमारे साथ खुद मौझूद है फिल्म ओम अल्ला की एक्टरिस कविता राधेश्या में नहीं समझानेगे कि आखिरकार क्या है ये पूरा मामला और इन्हें क्या धंकिया मिल रही है कविता आप से जानना चाहेंगे किस तरह की धंकिया मिल रही है क्या है पूरा मामला और कब से मिल रही है देखिए पूरा मामला ये है कि एक फिल्म बन रही है ओम अल्ला जो मेरी Bollywood में first debut है और हमारा एक page बना हुआ है Facebook पे ओम अल्ला का खुद का तो इसके against एक page खड़ा हुआ है जो प्रोटेस्ट कर रहा है इस film के नाम को लेके जो पाकिस्तान से ओप्रेट हो रहा है इस वक्त और वो लोग उसमें से ये बूल रहे हैं इन लोग को कुछ भी नहीं हाता है इस पे जब मैंने विजट किया इस पेच पे तो मैंने उन पर प्रोटेस्ट किया मैंने उनको ये बोला कि देखे पहले आप फिल्म देख लीज़े फिल्म पूरी बनी नहीं है रिलीज भी नहीं होई है तो आप सिर्फ नाम के उपर जज्जमेंट नहीं दे सकते हैं कि अल्ला के साथ ओम क्यों जोडा गया है और मैंने इतना भी बोला मैंने का देखे अल्ला और ओम एक ही भगवान है सिर्फ नाम अलाग अलाग है तो आप ये नहीं बोल सकते कि अल्ला के साथ ओम क्यों जोडा गया इससे तो हमारे रिलीजन की इंसल्ट हो रही है ना कि हम लोग आपके रिलीजन की इंसल्ट कर रहे है तो इस पे मैंने ये बोला कि अगर ओम अल्ला ना रखे क्योंकि ये फिल्म हमारी हिंदू और मुस्लिम के पीस के लिए बात कर रही है ना कि उनको तोडने की जोडने की बात हो रही है तो इससे तो आप हमारे ही रिलिजन को इंसल्ट कर रहे हैं कि Allah के साथ किसी और का नाम जोड़ी नहीं सकते हैं तो मैंने ये बोला कि अगर हम ओम अल्ला ना रखे तो क्या फिल्म का नम उसामा रख दे तो इस पे वो लोग भड़क गए उन्होंने ये बोला कि मुझे एक मैसेज आया मेरे ही फेस्बुक पर कि महतरवा आप आदे खंटे के बाद अपना मेल चेक कर लिजए जब मैंने मेल चेक किया तो उस मेल के अंदर मुझे तीन डिमांड्स दी गई और मुझे ये बोला गया कि देखिए इस फिल्म से अपना हाथ पीछे कर लिजए इस फिल्म से निकल जाईए फेस्बुक का आपका जो पेज है उसको डिलीड कर दीजे और तीसरा इसी प्रोटेस पेज पर आके हम सब मुसल्मान भाईयों से माफी मांगे है तो सर मैं तो माफी मांगने से रही, माफी क्यों मांगू? क्योंकि मैंने जो भी लिखा है, मैंने जो भी बोला है, मैं उस पे बिलकुल भी रिग्रेट नहीं करती हूँ माफिय उल्टा उन लोगों को मुझसे मांगनी चाहिए है इस वाक क्योंकि उन लोगों ने हमारी इंसल्ट किया यहाँ पर अल्ला के साथ ओम का नाम नहीं जोना तो उनके लिए तो ओम कुछ भी नहीं है इस वाक माफिय मांगनी की कोई वजह दिखाईंगी देती कविता जाना चाहेंगे आपसे आपने जब पुलिस में इसकी एफाइयार लिखाई, पुलिस में जब आपनी शिकायत की वहां से अभी तक एक सब्ता का समय दिया है love अभिक्या आगे हुआ है क्या इंप्रूम्नॉप्ट हुई है क्या कुछ पता चल पाया है किphones 9 से मेरे कॉल जाने समय स्टार्ट है क्योंकि मुझे एक मेल यह भी आया था जिसके अंदर मेरे मेरा एड्रस दिया गया था मेरा फोन नंबर तक दिया गया था और मैं गई थी पूर्ण निकालेंगे उन्होंने मुझे यह बोला मैंने का ठीक है आप तो हीरोईन बन रहे हैं आप तो मीडिया में जाने लग गई हैं हमने तो आपको जो डिमांड्स दिया हैं आप उसको साथ दिन के अंदर अंदर पूरा कीजिए अपना फेस्बूक अकाउंट डिलीट क किया गया मेरे साथ मैं बोली पूली स्टेशन गई वहां मिस्टे सुजीत कुमार से मैं मिली तो मुझे ऐसा लगा कि मैं जोकर गई हूं वहां पर क्योंकि वो लोग मेरी बात सुनके हस रहे थे और उल्टा मुझे यह बोल रहे थे कि अरे आपको तो यह सारे कमेंट्स डि लीट कर दू प्रोटेस्ट पेज में से और वो मेरा बैट के मजाग बना रहे थे मुझे इतना बोल रहे थे कि आपी क्यों पर केस हो जाएगा आपी को थाने के अंदर डालना पड़ेगा जी बेहर शर्मिनाक रवाया पुलिस की तरफ से तो हम बाहरी लोगों को क्या कह सक देहें जहां से आपको धंकिया मिलने इस पूरी बादशीत के लिए कविता आपका बहुत बहुत शुक्रिया तो ये थी कविता राधे श्याम हमारे साथ जुड़ी हुई थे और बताया उन्होंने कि किस तरीके से उन्हें धंकिया मिली लेकिन यहाँ पर सबसे ज़ादा रवाया रहा मुंबई पुलिस का अंबोली पुलिस का जिन्होंने कविता की इन तमाम बातों का मजा कर आया उल्टे उन्हें सलाह दी गई पुलिस ने सलाह दी कविता को कि आप सारी कमेंट्स वापस ले लीजे डिलिट कर दीजे यानि उनके डिमांड पूरी कर दीजे फ झाल